दोस्तों, क्या आप भी काम कर रहे हैं अभी गल्फ़ कंट्रीज़ के अंदर, मलेशिया, सिंगापुर, थाईलैंड, इंडिया में भी अगर हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। आज मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, हमारे पास स्लोवाकिया की वैकेंसी जो आई हुई है ना, वो बड़ी ज़बरदस्त है, जिसके अंदर मैं आपको बताता हूँ वीज़ा आपका श्योर शॉट लगेगा, ठीक है, कोई मजाक नहीं कर रहा है। वीडियो आपने पूरी देखनी है लाजमी, इसके अंदर आपको बताऊंगा क्या क्या आप आपको प्रोवाइड करेंगे और किस तरह ये सर्विस आपकी आपको हम प्रोवाइड करेंगे। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्लोवाकिया के WORK PERMIT के बारे में, जिसके अंदर आपका दो साल का जॉब कॉन्ट्रैक्ट होगा और वीज़ा डी लगेगा, नेशनल वीज़ा जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। इसकी पूरी डिटेल्स मैं वीडियो के अंदर दूंगा आपको, वीडियो आपने पूरी देखनी है। अगर आप चैनल पे बिल्कुल नए हैं तो आपने सबसे पहले तो जाके वीडियो को लाइक करना है दोस्तों, सब्सक्राइब करना मेरे भाई चैनल को और शेयर करना है किसी मेरे भाई के इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा काम आएगी, क्योंकि स्लोवाकिया इस टाइम पे वीज़ा दे रहा है, ठीक है, और इसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी भी दूंगा मैं, ठीक है। Instagram पे मुझे आप फॉलो कर सकते हो, नीचे मैं आईडी यहाँ पे Instagram की डाल दूंगा। किसी मेरे भाई ने अगर मुझसे राब्ता करना हो, सर्विस लेनी हो, work permit, tourist visa, counselling, हम सब कुछ करते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको जाके नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर या कमेंट्स के अंदर दोनों जगह पे मैंने एक टॉपमेट का लिंक डाला हुआ है। इंटरनेशनली भी आप उसको जो है एक्सेस कर सकते हैं। ओके करना है, लिंक के लिंक के ऊपर क्लिक करके आपने टाइम स्लॉट बनाना है और मेरे साथ में कॉल बुक करनी है। एक बात का दोस्तों आपने खास ध्यान रखना है, अगर आप कॉल बुक करते हैं तो आने की जिम्मेदारी भी आपकी है, अगर आप नहीं आते हैं तो कॉल ऑटोमेटिकली कंप्लीट हो जाती है। Thank you very much. दोस्तों आज जो मैं स्लोवाकिया के WORK PERMIT की बात करने जा रहा हूँ ना, इसके अंदर श्योर शॉट वीज़ा कैसे लगेगा, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ, ठीक है। देखो सबसे पहली चीज़ ये है कि देखो दोस्तों, इसका जो ऑफिशियल वीज़ा पार्टनर है, ठीक है, स्लोवाकिया का, ये बी एल एस इंटरनेशनल है, ठीक है। मैं आपको कई दफ़ा वीडियो में बता चुका हूँ कि जो वी एफ एस है ना, उससे ज़्यादा बेहतरीन सर्विसेज बी एल एस इंटरनेशनल की होती हैं। पहला पॉइंट यहाँ पे ये आता है कि आपको ना अपॉइंटमेंट लेने में एम्बेसी में दिक्कत होती है, ठीक है। आपको यहाँ बी एल एस के अंदर अपॉइंटमेंट आराम से मिलेगी, आराम से दोस्तों, ठीक है। क्योंकि क्या होता है, स्लोवाकिया के WORK PERMIT के अंदर जो डिटेल्स होती हैं वो आपको बी एल एस के फॉर्म के अंदर रजिस्ट्रेशन के दौरान आपको भरनी होती हैं। एंट्री एग्जिट डेट और बाकी सारा कुछ जो डिटेल होता है ना आपका उसके अंदर भरना होता है। उसके बिना आप WORK PERMIT की डिटेल्स भरे बिना आप जो है अपॉइंटमेंट्स को प्री बुक नहीं कर सकते हो। जैसे वी एफ एस में होता है ना कि अपॉइंटमेंट को प्री बुक कर लेते हैं एजेंट और फिर बाद में आपको अपॉइंटमेंट मिलती नहीं है। मसला क्या होता है, WORK PERMIT तो आपके पास में आ गया लेकिन अपॉइंटमेंट ही नहीं है एम्बेसी के अंदर। आप जा कब जाओगे, कैसे जाओगे और आपका वीज़ा कैसा लगेगा, है ना, क्योंकि एम्बेसी ने वीज़ा देना है। तो हमारे इस WORK PERMIT में क्या खास बात है, चलिए बात करते हैं। अब जब आपने प्रोसेस मेरे साथ में स्टार्ट करना है, सबसे पहले आपने कॉल बनानी है, उसके बाद में मेरे से बात करनी है, अपना केस डिस्कस करना है, केस टू केस बेसिस पे हम बात करेंगे। इसमें कोई एज लिमिट नहीं है, पहले क्लियर कर रहा हूँ ना कोई इंग्लिश का या कोई किसी तरह का टेस्ट आपको देना पड़ेगा, ना कोई खास स्किल की रिक्वायरमेंट है। इसमें कोई भी अप्लाई कर सकता है, मतलब कोई भी अप्लाई कर सकता है, ठीक है। अभी भी बहुत सारे जो एप्लीकेंट्स हैं प्रोसेसिंग में है, ठीक है, वर्क परमिट्स जिनके अभी आने बाकी हैं। ये नई वैकेंसीज आई हैं जिसके अंदर हमारा जो टाई अप है companies like Tesco, Lidl, Aldi, ठीक है, ये बड़े बड़े वेयर हाउस हैं, बड़े बड़े जो है चेन्स हैं, ठीक है, बड़े बड़े सुपर स्टोर्स की चेन्स हैं जिसके वेयर हाउस होते हैं, जिसके अंदर आपका नाइट की ड्यूटी होगी वेयर हाउस के अंदर, ठीक है, जिसके अंदर आपको जो है सिंपल काम होगा, लोडर अनलोडर की ये जॉब होती है, ठीक है। इसके अलावा देखो इसकी सिस्टर कंपनीज होती हैं कुछ, जिनका शायद आपने कभी नाम भी नहीं सुना होगा, ठीक है। वो बेसिकली यूरोपियन ब्रांड्स हैं जिनका हमारे साथ में टाई अप है, जिसके अंदर भी हम आपका करवा सकते हैं। इसके अंदर आपकी जो सैलरी है बेसिक पे, देखो पर आवर वेज होती है, लेकिन मंथली कुछ तकरीबन आपकी 1200-1300 यूरो सैलरी बन जाएगी, प्लस इसमें ओवर टाइम आपको प्रोवाइडेड होगा, 1500 यूरो तक सैलरी आप आराम से बना सकते हो इसके अंदर, ठीक है। ये मैं मैं आपको ये बात जो कर रहा हूँ ये रियल टाइम फिगर्स हैं, ठीक है। इसके बाद अगर आप चाहो तो सैटरडे संडे का आपको ऑफ होता है, हो सकता है कि आप जाकर बाहर रेस्टोरेंट में या कहीं ना कहीं किससे बात करो, ठीक है, आपको पर डे के हिसाब से वहाँ पे भी 50 से 80 यूरो के बीच में मिल जाएंगे, तो बड़े आराम से आप अच्छे पैसे कमा लोगे, ठीक है। तकरीबन तकरीबन 1800-1700 यूरो आराम से आप बना लोगे, और ज़्यादा मेहनत करना चाहो तो और ज़्यादा बना लोगे। इसके अंदर दोस्तों अकोमोडेशन कंपनी प्रोवाइडेड रहेगा, खाना आपका अपना होता है, क्योंकि खाना आपको खुद ही बनाना पड़ेगा, अगर वो देते भी है ना तो भी आप खाना खुद ही बनाओगे, क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि इनका जो खाना होगा ना वो आप खा भी नहीं सकते हो, ठीक है। देखो हम रोटी खाते हैं, ये रोटी नहीं खाते, जाहिर सी बात है, ठीक है। तो इसलिए खाना आपको खुद का करना पड़ेगा। जहाँ अकोमोडेशन में आप रहेंगे वहाँ पे आपके साथ में अपना कोई भाई दोस्त वगैरह, ठीक है, रहेगा, तो वहाँ पे जो है उनके साथ में आप शेयर करके खाना वाना भी कर सकते हो। प्रोसेस का कितना टाइम लगेगा? प्रोसेस के अंदर आपके 3 से 5 महीने लगेंगे। हमारे पास यहाँ पे दो तरह के वर्क परमिट होते हैं, ठीक है। पहला जो वर्क परमिट है उसके अंदर वो नॉर्मल कंपनीज़ का है, दूसरा वर्क परमिट है बड़ी कंपनीज़ का है, जिसके अंदर आपका पुलिस वेरिफिकेशन भी होती है, ठीक है। पुलिस वेरिफिकेशन खैर दोनों वर्क परमिट में हम कराते हैं, ठीक है। उसके अंदर क्या होता है कि आपकी वीज़ा लगने की श्योरिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है, इसलिए मैंने बोला श्योर शॉट वीज़ा, क्योंकि देखो अगर मान के चलो, ठीक है, वो वर्क परमिट हम आपको दे देते हैं, ठीक है, आप हमसे सर्विसेज लेते हो, तो आप कहीं पे भी हो चाहे, क्योंकि आप देखो अभी पीछे, ठीक है, कुछ क्लाइंट्स थे हमारे, ठीक है, उन्होंने ताइवान से एप्लीकेशन लॉन्च की है, इंडियन क्लाइंट्स थे, तो ऐसे आप कहीं पे भी कहीं पे भी बैठे हो ना, आप आपको, ठीक है, बस सोचना नहीं है, आपको अप्लाई करना है, वीज़ा आपका लगेगा। तो दोस्तों जो तो सोचता है, ठीक है, जो तो बातें ही करता रहता है, ठीक है, वो बातें ही करता रह जाएगा, ठीक है। जाहिर सी बात है, अगर आपने अगर आज सोचा है कि मैं अप्लाई करूँगा, ठीक है, या करूँगी, इसमें लड़कियाँ भी जा सकती हैं ईजिली, ठीक है, आपने अप्लाई करना है मेरे साथ में, पूरा आपका जो प्रोसेस है हम ही करके देंगे, टेंशन की कोई बात नहीं है इसके अंदर, ठीक है। और इसके अंदर क्या होता है कि एक तो क्या है स्पीड वाला प्रोसेस है, ठीक है, इसके अंदर क्या है स्पीडली आपका सारा काम होगा, क्योंकि इसके अंदर सबसे पहले तो देखो जब आप हमसे अप्लाई करते हो तो हमने क्या करना है, आपका सबसे पहले तो है ड्राफ्टिंग स्टार्ट करने वर्क परमिट की, आपकी इन्विटेशंस मंगवानी है स्पॉन्सर से, जो स्पॉन्सर होता है, उसके बाद आपकी जो है हमने लेबर अप्रूवल्स लेनी है, फिर आपकी जो फाइनलाइजेशन करनी है पूरी वर्क परमिट की, फिर उसके बाद उसकी अटेस्टेशन होती है, अपोस्टल होती है, ट्रांसलेशन करवाते हैं, सर्टिफिकेशन करवाते हैं, फिर पुलिस वेरिफिकेशन होती है। इतना सब हम करवाने के बाद में पूरा उसको एक फाइनल टच देते हैं, वर्क परमिट चेक करते हैं पूरा आपका सब कुछ सही है, जिसके अंदर आपका जॉब कॉन्ट्रैक्ट, इन्विटेशंस वगैरह सब लगी होती हैं।
उसके बाद में हम उसको जो है वाया कोरियर आपको जो है हम भेज देते हैं आपकी डेस्टिन्ड कंट्री के अंदर जहाँ पे आप रहते हैं। सऊदी अरब में फ़र्ज़ कीजिए कोई बंदा रह रहा है, सऊदी अरब में मिल जाएगा उसको, कोई बंदा पाकिस्तान में पाकिस्तान में मिल जाएगा, नेपाल में नेपाल में मिल जाएगा, इंडिया में इंडिया में मिल जाएगा, बांग्लादेश में बांग्लादेश में मिल जाएगा, कहीं पे भी आप, कहीं पे भी डजेंट मैटर, ठीक है, आपको वर्क परमिट उधर ही मिलेगा। दोस्तों फिर आप सोच क्या रहे हैं इस बारे में, आप जाइए फटाफट से, ठीक है, जाके मेरे से राब्ता कीजिए, कॉल बनाइए और अपना अपना काम स्टार्ट करवाइए और अपना सपना पूरा कीजिए यूरोप में मूव होने का। अपनी फैमिली को भी बुला सकते हैं आप आफ्टर सिक्स मंथ्स या या एक साल के बाद में। ये होता है इनके पास में एक फैमिली रीयूनिफिकेशन वीज़ा होता है जिसके अंदर आप अप्लाई करेंगे अपनी वाइफ को और अपने 18 साल से कम उम्र के बच्चे को आप जो है एक पेपर भेजेंगे, फैमिली अप्रूवल लेटर। उन्होंने वो जाके सीधा बी एल एस इंटरनेशनल में उनकी कंट्री में अप्लाई करना है, उनको भी वीज़ा मिल जाएगा, वो आपको ज्वाइन करेंगे, उनकी और आपके वीज़े की वैलिडिटी सेम रहती है। वर्क परमिट और जॉब कॉन्ट्रैक्ट ऑटोमेटिकली जो भी आप समझ रहे हैं, ये जो जॉब कॉन्ट्रैक्ट होता है ये ऑटोमेटिकली एक्सटेंड हो जाता है, रिन्यू हो जाता है बाद में, तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। पाँच साल रहेंगे वहाँ पे, आगे आपके ऑप्शन खुल जाएंगे नेशनैलिटी अप्लाई करने के, पीआर अप्लाई करने के, ठीक है। लैंग्वेज आपको मस्त सीखनी पड़ेगी क्योंकि जो हम जहाँ पे करवाएंगे, ठीक है, उसमें आपको कस्टमर से इंटरेक्शन नहीं करनी है, तो लैंग्वेज का कोई मसला नहीं है उधर, ठीक है। लैंग्वेज का मसला तब आता है जब आप रिटेल सेक्टर में काम करते हो, कस्टमर से इंटरेक्शन होती है आपकी, ठीक है, और कस्टमर से बातचीत करनी होती है, वहाँ तो लैंग्वेज आपको सही है, ठीक है। इसके अलावा क्या होता है कि अभी आप जैसे मान लो आप वेयर हाउस में काम करोगे, ठीक है, तो सिंपल आपको काम करना है, किससे कोई मतलब आपको रखना ही नहीं है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। इस तरह का कंटेंट हम आपके लिए लेके आते हैं आपसे रेगुलरली, ठीक है। वर्क परमिट्स की वीडियो आएंगी तो आपने वीडियो देखनी है लाजमी, ध्यान रखना है आप कौन सी कौन सी कंट्री के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, उस हिसाब से आपने जो है हमारे साथ रब्ता करना है। वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, भाई को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करना है, शेयर लाजमी करना है, किसी मेरे भाई के बहुत काम आएगी। आपको कोई दोस्त, भाई, बहन कहीं पे कोई रहता हो, ठीक है, बाहर विदेशों में या इंडिया के अंदर, ठीक है, या पाकिस्तान या कहीं ना कहीं, ठीक है, उनको भी ये वीडियो शेयर करनी है ताकि उनके काम बने, ठीक है, और आगे वो जो है हमारे साथ जुड़े। दोस्तों Instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हो अपडेट्स के लिए। इसके अलावा आप मुझसे कॉल बनाने के लिए नीचे कमेंट्स में जाइए और डिस्क्रिप्शन में जाइए, टॉप मेट के लिंक पे क्लिक करना है, कहीं से भी बुकिंग बन जाएगी ऑल ओवर द वर्ल्ड, ठीक है। ओके करना है, टाइम स्लॉट बनाना है, बुक करनी है कॉल। कॉल पे आने की जिम्मेदारी आपकी है दोस्तों, एक बार फिर से बता रहा हूँ, कॉल पे नहीं आएंगे अगर आप तो कॉल ऑटोमेटिकली कंप्लीट हो जाएगी, वो रिस्केड्यूल नहीं होगी। मिलता हूँ दोस्तों आपसे किसी और शानदार अगले वीडियो के अंदर, कोई और बढ़िया आपके लिए सर्विस लेके आएंगे जिसमें हम आपको बताएंगे किस तरह से हम आपकी मदद कर सकते हैं, ठीक है। कोई बंदा किसी कंट्री के लिए इंटरेस्टेड है, बंदा किसी कंट्री के लिए इंटरेस्टेड है, तो डिपेंड करता है, आपकी आपकी प्रेफरेंस होती है, ठीक है भाइयों। दीजिए अपने भाई को इजाज़त, ठीक है। तो मिलता हूँ आपसे फिर किसी अगली वीडियो में। Thank you very much, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, दुआओं में भाई को याद रखिए। Bye bye.